अवेद गेस रिफिलिंग करते आठ आरोपी को पुलिस ने किया गिरफतार आगे की पुस्ता जारी राजगर थाना शेत्र में कर रहे थे अवेद गेस रिफिलिंग पूरो में भी पुलिस कप्तान ने इस रिफिलिंग माफिया पर एनसे तक लगाई थी लेकिन अब गेस रिफिलिंग माफिया सक्री हुआ और साइबर क्राइम की टीम वा लोकल पुलिस के द्वारा राजगर थाना शेत्र में गेस रिफिलिंग का सामान पकड़ा है वहीं तीन टेंकर एक पिकप 51 खाली सिलेंडर 17 भरे हुए सिलेंडर नगद रासी जबत की वहीं आट आरोपियों को मोके से गिरफ़तार किया है मुख्या आरोपी चंदर दांगी जो की अवेद गेस रिफिलिंग अवेद काला डामर सहीद अवेद कारोबार का शेत्र में बड़ा माफिया है लार पुलिस अधिक्शक अधित प्रताप सी ने बताए कि साइबर क्राइम वा लोकल पुलिस के द्वारा यह कारवाई की गई है, इसमें मुक्च अरूपी चंद्र दांगी अभी फरार है, उसके दो साथियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है पुलिस पूरे मामले में अभी और इन्वेस्टिगेशन कर रही है हमारी साइबर क्राइम और लोकल पुलिस की कारवाई में पुलिस ने राजगर थाना छेतर में एक गैस रिफिलिंग का स्कैंडल पकड़ा है जिसमें पुलिस ने आठ रूपियों को गिरफतार किया है और अभी करीब चार रूपी फरार है इसमें पुलिस ने करीब डेड़ लाख रूपे के संसादन जिनसे ये गैस रिफिलिंग की जा रही थी उसको पकड़ा है जिसमें तीन टैंकर जिसमें प्रतेक टैंकर की कीमत करीब 55 लाख रुपे है एक पिकप कुछ नकद पैसा है उसके लावा 51 खाली सिलिंडर और 17 भरेवे सिलिंडर पुलुशनर पकड़े है और इन सभी जो इस स्कैंडल के पूरा जो मुख्या रुपी है व उसका दोस्त संजय और पवन है संजय और पवन को पुलिस ने पकड़ लिया है चंदर दांगी अभी फरार है इसमें अभी तक आठ आरुपे को पुलिस ने ग्रिफतार किया है और करीब 3-4 अन्य आरुपी चिनित हो रहे है और इन्वेस्टिकेशन अभी आन है आगे जैस से इन्वेस्टिकेशन बढ़ेगी और भी आरुपी बनने की संभावना है सरी बरावन सामगरी की कीमत कितनी टोटल कीमत इस सामगरी करीब डेड़ करोड रुपे से अधिक है